Hello and good morning everyone. आज के लेक्चर में हम मटेरियल साइंस को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो symmetry operation in crystal होगा। और ये topic exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये काफ़ी टाइम एग्जाम में एट और सिक्स, सिक्सटीन मार्क्स में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले इस टॉपिक को एक नाम से और जाना जाता है, law crystal symmetry. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे बात करेंगे जो symmetry operation in crystal है इसका मतलब क्या होता है। अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बात करूँ तो हमने मान लिया हमारे पास एक crystal है और उस crystal के ऊपर हम कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, मे भी हम उसको रोटेट करवा सकते हैं या फिर उसको बीच से कट कर सकते हैं, किसी भी टाइप का ऑपरेशन हम उसके ऊपर परफॉर्म कर सकते हैं। और वो ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद अगर उस crystal का जो स्ट्रक्चर है ठीक पहले वाले जैसा लग रहा है, ठीक है, अगर उसकी अपीयरेंस के अंदर कोई भी चेंज नहीं आया, उसको हम बोलते हैं symmetry operation in crystal. Example के लिए हमने मान लिया, समझने के लिए हमारे पास ये एक पेन है, हमने कंसीडर कर लिया कि हमारे पास एक crystal है, इसके ऊपर हमने एक ऑपरेशन परफॉर्म किया। ऑपरेशन क्या परफॉर्म करेंगे, इस crystal को हम इसके एक्सिस के थ्रू रोटेट करवाएंगे, ठीक है। जब हम इसको रोटेट करवाएंगे, मान लिया मैंने इसको थीटा एंगल से रोटेट करवाया, तो थीटा एंगल से रोटेट करवाने के बाद जैसे इसका पहले स्ट्रक्चर था वैसा ही स्ट्रक्चर हमें बाद में दिखाई देगा, उसको हम बोलते हैं symmetry operation. अगर और ज़्यादा सिंपल वर्ड्स में बोलना चाहूँ तो मैं ये बोल सकता हूँ, जैसी अपीयरेंस उस crystal की पहले थी, ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद भी उस crystal की अपीयरेंस जो पहले दिखता था वैसा ही वो बाद में दिखेगा। ये मतलब होता है symmetry operation का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से। Symmetry operation is that operation which when applied to a crystal, crystal leaves the structure is invariant. मतलब symmetry operation एक ऐसा ऑपरेशन है जब हम उस आ, किसी crystal के ऊपर वो ऑपरेशन अप्लाई करते हैं तो उस crystal का जो स्ट्रक्चर है वो इनवेरिएंट रहता है, उसके ऊपर कोई उस आ, उसमें कोई भी चेंज नहीं आता। उसके बाद इसका एक दूसरा डेफिनेशन और लिख रखा है, दूसरा डेफिनेशन मैं एक बार बता देता हूँ क्या होता है। जो symmetry operation है वो एक ऐसा ऑपरेशन है जिसको हम physically physically in the sense हम उसको रोटेट भी करवा सकते हैं, उसको बीच से कट भी कर सकते हैं, ठीक है। और इमेजिनेटिवली फिजिकली भी अप्लाई कर सकते हैं, किसी crystal के ऊपर इमेजिनेटिवली अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे ही हम ये दोनों ऑपरेशन उसके ऊपर अप्लाई करेंगे, या तो फिजिकली या फिर इमेजिनेटिवली, तो उस crystal का जो स्ट्रक्चर है या फिर उस crystal की जो अपीयरेंस है उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा। और आजकल इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, जो crystal की जो symmetry है वो कहाँ से आई है। एक्चुअली जो crystal की जो symmetry है वो आई है crystal के अंदर जो एटम की जो अरेंजमेंट होती है उस अरेंजमेंट के कारण crystal की जो एक्सटर्नल symmetry है वो हमें मिली है, ठीक है। आ, जैसे मतलब हाँ, अगर और ज़्यादा सिंपल वर्ड्स में बोलना चाहूँ तो जो crystal की बाहर की symmetry है वो डिपेंड करती है crystal के अंदर के जो एटम आयन मॉलिक्यूल्स हैं उनकी अरेंजमेंट कैसी है, ठीक है। उनकी अरेंजमेंट के ऊपर ही वो crystal बाहर से कैसा दिखाई देगा वो इंटरनल अरेंजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो symmetry operation is an operation that can be perform either physically और imaginatively that result is no change in appearance of object या फिर crystal. मतलब हमारे पास एक crystal है, उस crystal के ऊपर हमें symmetry operation apply करना है तो वो हम फिजिकली भी अप्लाई कर सकते हैं और इमेजिनेटिवली अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे ही हम ये अप्लाई करेंगे तो उस crystal का जो स्ट्रक्चर है या उस crystal की जो अपीयरेंस है उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा। जैसा वो crystal पहले दिखता था वो ऑपरेशन अप्लाई करने के बाद भी वो crystal वैसा ही दिखाई देगा। It is emphasize that crystal, और आजकल इस बात के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है जो crystal की जो सिमेट्री है वो आई कहाँ से है। तो crystal की सिमेट्री जो इंटरनल अरेंजमेंट होती है एटम आयन मॉलिक्यूल्स की, उस अरेंजमेंट के कारण crystal की एक्सटर्नल सिमेट्री हमें मिलेगी। मतलब crystal बाहर से कैसा दिखाई देगा वो डिपेंड करेगा उसके जो इंटरनल पार्टिकल हैं उनकी अरेंजमेंट कैसी है। तो नेक्स्ट पॉइंट में यही बता रखा है, the symmetry is, the symmetry is inter, uh, internal, that is an order of symmetry arrangement of atom और मॉलिक्यूल्स। uh, जो crystal की जो सिमेट्री है वो कहाँ से आएगी, जो इंटरनल अरेंजमेंट होती है एटम आयन मॉलिक्यूल्स की, या फिर उसका जो crystal लैटिस है, crystal लैटिस क्या होता है, किसी crystal के अंदर उसके एटम आयन मॉलिक्यूल्स की जो अरेंजमेंट होती है उसको crystal लैटिस बोलते हैं, और उस crystal लैटिस के ऊपर डिपेंड करता है या उसकी इंटरनल अरेंजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी एक्सटर्नल सिमेट्री कैसी होगी। नेक्स्ट पॉइंट में यही बता रखा है, but since external symmetry is reflected in the internal form of perfect crystal. अब जो एक्सटर्नल सिमेट्री है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, जो इंटरनल उसके जो पार्टिकल हैं उनकी अरेंजमेंट के ऊपर डिपेंड करेगी। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। अब हम बात करते हैं type of, type of symmetry operation की, किसी भी crystal के अंदर कितने टाइप का सिमेट्री ऑपरेशन हो सकता है। तो सबसे पहले आती है हमारे पास ट्रांसलेशनल सिमेट्री, और जो ट्रांसलेश-, ट्रांसलेशनल सिमेट्री होती है वो ओनली लेटिस के ऊपर अप्लाई होती है और किसी के ऊपर अप्लाई नहीं होगी। उसके बाद नेक्स्ट वन है रिफ्लेक्शन सिमेट्री। अब जो रिफ्लेक्शन सिमेट्री है, जो बाकी की तीनों सिमेट्री बचती हैं ये पॉइंट सिमेट्री ऑपरेशन के अंदर आती है। जो ट्रांसलेशनल सिमेट्री है वो सिर्फ लेटिस के ऊपर अप्लाई होती है। तो सेकंड सिमेट्री क्या है हमारे पास, रिफ्लेक्शन सिमेट्री। रिफ्लेक्शन सिमेट्री को हम प्लेन ऑफ सिमेट्री भी बोलते हैं। उसके बाद थर्ड वन आती है हमारे पास rotational symmetry, और rotational symmetry को हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन एक्सिस ऑफ सिमेट्री के नाम से भी हम जानते हैं। उसके बाद जो फाइनल है फोर्थ वन, तो इसको बोलते हैं inversion symmetry, और inversion symmetry को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं सेंटर ऑफ सिमेट्री। तो एग्जाम में कैसे भी आ सकता है, ये inversion symmetry के नाम से भी पूछा जा सकता है या फिर सेंटर ऑफ सिमेट्री के नाम से भी पूछा जा सकता है। तो अब वन बाय वन हम इनको सबको पढ़ते हैं कि ट्रांसलेशनल सिमेट्री क्या होती है, रिफ्लेक्शन सिमेट्री और सबको बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसलेशनल सिमेट्री की। अब ट्रांसलेशनल सिमेट्री क्या होगी, ट्रांसलेशनल सिमेट्री को समझने के लिए हमने मान लिया कि हमारे पास एक crystal लैटिस है, ठीक है। crystal लैटिस क्या होता है, जहां पे एटम आयन मॉलिक्यूल्स की थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट होती है, टू डायमेंशनल अरेंजमेंट होती है, उसको बोलते हैं हम crystal लैटिस। तो ये हमारे पास एक crystal लैटिस है, ये पॉइंट हमने यहाँ पे डिनोट कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास एक सेकेंड, तो यहाँ पे हमने मान लिया हमारे पास एक लैटिस है, ये हमने लैटिस मान लिया, और इस लैटिस के अंदर हमने, हाँ, लैटिस के अंदर एक लैटिस पॉइंट मान लिया, ये हमने एक लैटिस पॉइंट मान लिया, ठीक है। हाँ, एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाते हैं।
तो इसको एक बार यहाँ पे समझ लेते हैं। तो ये हमने मान लिया कि हमारे पास ये जो crystal के अंदर जो एटम आयन मॉलिक्यूल्स हैं उनकी अरेंजमेंट हमने यहाँ पे ये जो डॉट है इनसे रिप्रेजेंट करके बता दी। अब ये जो crystal है, इस crystal, ये जो crystal, एक सेकेंड, अब ये जो crystal लेटिस है, इस crystal लेटिस के अंदर हमने एक पॉइंट मान लिया, ये हमने एक पॉइंट मान लिया है और इसका जो ओरिजिन है वो हमने यहाँ पे ओ मान लिया और इस पॉइंट को पी से या फिर पी से आर की ओ के बीच की जो दूरी है वो क्या मान ली, डिस्टेंस हमने आर मान ली, या फिर ये बोल सकते हैं यहाँ पे हमने जो पॉइंट माना है इसकी, इसका नाम हमने दे दिया आर पॉइंट माना है। अब इस आर पॉइंट के ऊपर हम एक ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। ऑपरेशन क्या अप्लाई करेंगे, हमने इसके ऊपर टी ऑपरेशन अप्लाई कर दिया, यहाँ से हमने ये टी ऑपरेशन इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। तो ये जो आर के ऊपर हमने जब टी ऑपरेशन अप्लाई किया तो ये हमें एक अलग से पॉइंट देगा, ये हमें एक R point, R prime point देगा और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, आर प्राइम हो जाएगी। इसको थोड़ा सा सिंपल वर्ड्स में समझ लेते हैं। हमने माना लेटिस के अंदर हमारे पास एक पॉइंट है और इस पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो क्या है, आर है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो क्या मान ली हमने, आर मान ली। इसके ऊपर हमने एक ऑपरेशन अप्लाई किया, टी ऑपरेशन हमने इसके ऊपर ये अप्लाई किया, यहाँ पे ये टी ऑपरेशन हमने अप्लाई किया। अब आर प्लस टी जब इन दोनों को ऐड किया जाएगा तो हमें एक अलग से लेटिस पॉइंट मिलेगा। तो ये हमने यहाँ से यहाँ तक जो लेटिस पॉइंट मिलेगा वो आर प्राइम मिल जाएगा। ये होता है हमारे पास ट्रांसलेशनल सिमेट्री। अब इसको एग्जाम में कैसे लिखना है वो भी हम एक बार पढ़ लेते हैं। तो translational symmetry is a symmetry operation which when applied to a lattice point. तो जो ट्रांसलेशनल सिमेट्री है उसको हम सिर्फ लेटिस पॉइंट के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। जो लेटिस पॉइंट के ऊपर अप्लाई किया उस लेटिस पॉइंट को हमने नाम दिया आर, ठीक है। और इस आर के ऊपर हमने जो ऑपरेशन अप्लाई किया है वो हमने टी ऑपरेशन इसके ऊपर अप्लाई किया। आर हमारे पास था, टी हमने इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। जैसे ही ये टी इस आर के अंदर ऐड होगा तो हमें एक अलग से लेटिस पॉइंट मिलेगा जिसको हमने बोल दिया आर प्राइम. तो वो हमें एक अनदर लेटिस पॉइंट देगा आर प्राइम. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में क्या बता रखा है, which have the same identical environment. अब जैसा इन्वायरमेंट इस आर का था वैसा ही इन्वायरमेंट इस आर प्राइम का भी होगा। तो which have same identical environment is that lattice point. तो यहाँ पे यही बता रखा है जैसे आर का इन्वायरमेंट है वैसे ही आर प्राइम का इन्वायरमेंट भी होगा। तो यहाँ पे ये बता रखा है हमारे पास जो आर लेटिस पॉइंट था उसके अंदर हमने टी ऑपरेशन अप्लाई किया उसके ऊपर, तो हमें क्या मिलेगा, आर प्राइम मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में ये बता रखा है कि crystal लेटिस क्या होता है। crystal लेटिस होता है जो सिमेट्रिकल अरेंजमेंट होती है किसी भी crystal के अंदर, जो एटम आयन मॉलिक्यूल्स की जो सिमेट्रिकल अरेंजमेंट होती है थ्री डायमेंशन के अंदर, उसको हम बोलते हैं crystal लेटिस। या फिर हम इसकी एक डेफिनेशन और पढ़, पढ़ लेते हैं। Translational operation which when applied to a lattice point. जब हम ट्रांसलेशनल ऑपरेशन को किसी लेटिस पॉइंट के ऊपर अप्लाई करते हैं, लेटिस पॉइंट हमने आर मान लिया, give you a new lattice point. जब इसके ऊपर ऑपरेशन क्या अप्लाई किया, टी ऑपरेशन अप्लाई किया, तो जैसे ही ऑपरेशन अप्लाई करेंगे तो हमें एक अलग से लेटिस पॉइंट मिलेगा और वो लेटिस पॉइंट क्या होगा, आर प्राइम. और इन दोनों का जो इन्वायरमेंट है वो क्या रहेगा, आइडेंटिकल रहेगा। जैसे आर का इन्वायरमेंट था वैसे ही आर प्राइम का इन्वायरमेंट रहेगा।
उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट rotational symmetry के ऊपर, और rotational symmetry को हम रिफ्लेक्शन एक्सिस सिमेट्री भी बोलते हैं, या फिर सम टाइम इसको एक्सिस और लाइन सिमेट्री भी बोला जाता है। तो rotational symmetry में क्या होगा, rotational symmetry में हमारे पास एक crystal होगा। अब हम उस crystal के ऊपर जो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे वो ऑपरेशन क्या होगा, उस crystal को हम रोटेट करवाएंगे किसी एक पर्टिकुलर एंगल के ऊपर, और जैसे ही हम उसको रोटेट करवाएंगे तो उसकी जो अपीयरेंस है वो सेम आएगी। जैसे कि हमने यहाँ पे मान लिया हमारे पास एक, ये हमने एक रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल मान लिया, यहाँ पे इसकी जो चारों साइड है वो इक्वल है, तो यहाँ पे हमने बोल दिया ए है, ठीक है। अब मैं इसको रोटेट करवाऊँ, मैं इसको 90 डिग्री से ऐसे रोटेट करवाऊँ, तो 90 डिग्री से जब मैं इसको रोटेट करवाऊंगा तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है। ये जो ए है वो कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा। तो अब भी इसकी जो अपीयरेंस है वो क्या है, सेम रहेगी। जैसा ये यहाँ पे दिखाई दे रहा था वैसा ही ये यहाँ पे भी दिखाई देगा। अगर मैं ये ए यहाँ से हटा दूँ तो ये बताना मुश्किल है कि इसकी पहली पोजीशन कौन सी है और इसकी दूसरी पोजीशन कौन सी है। तो यहाँ पे rotational symmetry के अंदर हम यही स्टडी करेंगे, हमारे पास एक crystal होगा, उस crystal को हम रोटेट करवाएंगे और रोटेट करवाने के बाद जैसी अपीयरेंस उसकी पहले थी बाद में भी उसकी अपीयरेंस बिल्कुल वैसी ही रहेगी। या फिर हम ये बोल सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे ये जो रेक्टेंगल लिया था, इसको मैं कितनी बार घुमाऊं कि इसके जो एटम है वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन के ऊपर आ जाए, और जब मैं इसको घुमाऊंगा, इसको जब मैं रोटेट करवाऊंगा तो इसकी जो अपीयरेंस है वो बिल्कुल सेम रहेगी, उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा। जैसे इसको मैं घुमाऊँ, मैं पहली बार इसको घुमाऊंगा तो ये ए यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, दूसरी बार में ये ए यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, तीसरी बार में ये यहाँ और चौथी बार में ये यहाँ। तो अगर मैं इसको चार बार रोटेट करवाऊँ 90 डिग्री के एंगल से तो ये जो ए एंगल है वो वापस इसी पॉइंट के ऊपर आ जाएगा। तो हम ये बोलेंगे इसकी four fold axis of rotation है। और यहाँ पे एक पॉइंट और रहता है, यहाँ पे हम ये जो हमने रेक्टेंगल लिया है इसके अंदर हम एक एक्सिस और लेके चलेंगे और उस एक्सिस के कोरस्पॉन्डिंग हम इसको घुमा, हाँ, इसको रोटेट करवाएंगे और रोटेट करवाने के बाद इसकी जो अपीयरेंस है वो सेम रहेगी। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं, इसको एग्जाम में कैसे लिखना है। A body is said to be possess the rotational symmetry about an axis. ये हमने कोई बॉडी ली या कोई crystal लिया, उसके अंदर हमने एक एक्सिस लिया, अब इस एक्सिस के अकॉर्डिंग उसको हम रोटेट करवाएंगे और जब रोटेट करवाएंगे किसी भी थीटा एंगल से या फाई एंगल से तो उस बॉडी का जो अपीयरेंस है या उस बॉडी का जो इन्वायरमेंट है या जो उस बॉडी का स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल सेम एज it is वैसा का वैसा रहेगा। तो the rotation of body about this axis same angle theta, मतलब पहली बार में पहली बार भी मैं इसको 90 डिग्री से रोटेट करवाऊंगा, सेकंड टाइम भी 90 डिग्री से रोटेट करवाऊंगा, थर्ड टाइम भी 90 से, ऐसे इसको रोटेट करवाऊंगा तो ये कैसी रहेगी, इनवेरिएंट रहेगी, इस बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो इनवेरिएंट रहेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट में क्या बता रखा है, in order for the body to truly invariant by the rotational. अब क्या है, हमने यहाँ पे एक ये रेक्टेंगल जो माना है इसकी चारों साइड इक्वल ले ली और इसके अंदर ये हमने एक एक्सिस मान लिया, ठीक है। अब मैं इसको 90 डिग्री से रोटेट करवाऊंगा, 90 डिग्री से जब रोटेट करवाऊंगा तो चार बार जब मैं इसको रोटेट करवाऊंगा फोर टाइम, तो ये वापस ये जो पॉइंट है वापस अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आ जाएगा। और जब मैं इसको रोटेट करवाऊंगा तो वो इंटीजर की फॉर्म में होना चाहिए, one two three four five six इस टाइप से इसका रोटेशन होना चाहिए।
आ, तो ये इसका जो कंप्लीट रोटेशन है वो कितना होगा, इसका कंप्लीट रोटेशन होगा, आ, जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक गया तो ये पाई रोटेशन होगा, और यहाँ से अगर ये वापस आया तो कंप्लीट रोटेशन, अगर ये रोटेट करके वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन के ऊपर आता है तो हम बोलेंगे इसका कितना रोटेशन हुआ है, इसका टू पाई रोटेशन हुआ है, ठीक है। तो इसका कंप्लीट रोटेशन कितना होगा, टू पाई होगा। थीटा एंगल से हम इसको रोटेट करवाएंगे, एन क्या है यहाँ पे कोई भी इंटीजर है, इसको वन टाइम रोटेट करवाया जाएगा, two time, three time, four time, ठीक है, इस टाइप से। तो N theta is equal to two pi. अगर हमें यहाँ से थीटा की वैल्यू निकालनी है तो हम एन को उठा के उस तरफ लेके चले जाएंगे, हमें थीटा की वैल्यू मिल जाएगी। अगर हमें यहाँ से एन की वैल्यू निकालनी है तो हम थीटा को उठा के उस तरफ लेके चले जाएंगे। जैसे मान लिया हाँ, कि ये जो है इसको हम 90 डिग्री से रोटेट करवा रहे थे, अब हम देखेंगे ये आ, कि कितनी बार हम इसको रोटेट करवाएं कि ये वापस अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आ जाए। तो ये क्या है, टू पाई, टू पाई को हम क्या लिख सकते हैं, 360। थीटा को उठा के हम इस तरफ लेके आए तो कितने एंगल से रोटेट करवाया था, 90 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाया था। तो ये क्या जाएगा हमारे पास, जो एन की वैल्यू है वो क्या जाएगी, 4 आ जाएगी। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, ये फोर फोल्ड सिमेट्री है, ठीक है। अगर मैं इसको 120 से रोटेट करवाता, 360 और ये इससे कैंसिल, तो ये क्या हो जाती है, थ्री फोल्ड सिमेट्री। एन की वैल्यू कितना आती है, थ्री फोल्ड सिमेट्री। अगर मैं इस बॉडी को, कोई भी बॉडी है हमारे पास, उस, उसको मैं अगर एक 120 एंगल से रोटेट करवाऊं और उसकी जो अपीयरेंस है वो बिल्कुल पहले जैसी रहे, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे थ्री फोल्ड सिमेट्री। <clears throat> तो उसके बाद ये बता रखा है, if an object can be rotate about an axis and repeat itself, मैं किसी भी बॉडी को उसके एक्सिस पे रोटेट करवा रहा हूँ 90 डिग्री से और वो बॉडी फिर से अपने आप को रिपीट कर रही है, मतलब जैसा पहले स्ट्रक्चर था वैसे ही बाद में स्ट्रक्चर होगा। तो 90 डिग्री से जब रोटेट करवाया जाएगा तो मैं उसको कितनी बार रोटेट करवाऊं कि जो एटम है वो इनिशियली अपनी पहले वाली पोजीशन के ऊपर आ जाए, तो मैं उसको 4 टाइम रोटेट करवाऊंगा 90 के एंगल से, तो वो वापस अपनी ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर आ जाएगी। तो ये है rotational symmetry. अब हम इसके टाइप देख लेते हैं, rotational symmetry कितने टाइप की होती है। मतलब आ, हमें यहाँ पे देखना क्या है कि हम अलग-अलग एंगल से रोटेट करवाएंगे। अब हमने यहाँ पे 90 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाया था उस ऑब्जेक्ट को, अब मैं 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाऊंगा, कभी मैं उसको 60 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाऊंगा, तो कितनी फोल्ड सिमेट्री होगी। तो सबसे पहले, आ, वन फोल्ड रोटेशन एक्सिस है। वन फोल्ड रोटेशन एक्सिस का मतलब क्या है कि मैं उस बॉडी को कितने एंगल से रोटेट करवाऊं कि उसके अंदर सिर्फ वन फोल्ड सिमेट्री हो, मतलब यहाँ पे जो एन की वैल्यू हो वो कितना हो, 1 हो। और एन की वैल्यू हम, आ, एक सेकेंड यहाँ पे बता देते हैं, हमारे पास क्या था, N theta equal to two pi, ठीक है, और हमें एन की वैल्यू कितना चाहिए, 1 चाहिए, तो एन की वैल्यू कैसे मिलेगी, 2 पाई को हम क्या लिख सकते हैं, 360। अब थीटा मैं कितना रखूं कि जो एन की वैल्यू हो वो हमें 1 मिले, तो अगर मैं उसको 360 के एंगल से रोटेट करवाऊं और वा-, वापस वो बॉडी, जैसे ये है हमारे पास ये पेन है, अब मैं इसको कितने एंगल से रोटेट करवाऊं कि ये जो पेन की जो निप है वो वापस इस तरफ आए। ये मैंने इसको 180 से रोटेट करवाया, इसका अपीयरेंस पहले जैसा नहीं है। अब मैं इसको फिर से रोटेट करवाऊंगा तो 180, 180, 360, तो मैं मैंने इसको 360 के एंगल से रोटेट करवाया तो इसका जो अपीयरेंस है वो पहले जैसा हो जाएगा। और ये आया एन की वैल्यू कितना आई, 1, तो हम इसको बोलेंगे ये 1 फोल्ड रोटेशन एक्सिस है, ठीक है। तो इसमें कैसे लिखेंगे, an object that required rotation of Full 316 order of restore its original appearance, मतलब अगर मैं इस बॉडी को 360 के एंगल से रोटेट करवाऊं तो ये बॉडी वापस अपने ओरिजिनल अपीयरेंस के अंदर आएगी, ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आएगी, जैसे ये पहले थी वैसे ही बाद में दिखने लग जाएगी। मतलब जो इनिशियली जो पेन वाला एग्जांपल लिया था वो एग्जांपल हम यहाँ पे लेके चल सकते हैं। या फिर इसके ये कुछ एग्जांपल ये ले रखे हैं, अगर मैं इस बॉडी को, ये वाली जो बॉडी है अगर इसको 360 के एंगल से रोटेट करवाऊंगा तभी ये बॉडी, ये जो पॉइंट है वापस इसी पॉइंट के ऊपर आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। और एक ये भी इसका हम एग्जाम्पल लिख सकते हैं या पेन का एग्जाम्पल भी हम इसके अंदर लिख सकते हैं। उसके बाद टू फोल्ड सिमेट्री की हम बात करते हैं, टू फोल्ड रोटेशन एक्सिस की। तो अब हम यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है उसको 180 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाएंगे। जब उसको वन डी-, अ, 180 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाया जाएगा तो बॉडी वो अपने आप को फिर से रिपीट करेगी। उस 180 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाने के बाद उसकी जो अपीयरेंस होगी वो बिल्कुल सेम होगी जैसे वो पहले थी। तो if an object appears identical after the rotation of 180, अगर 180 डिग्री के एंगल से उसको रोटेट करवाया जाए तो बॉडी पहले जैसी ही दिखेगी, उसकी जो अपीयरेंस है वो पहले जैसी ही दिखेगी। तो यहाँ पे जो एन की वैल्यू है वो हमें कितना मिलेगी, थीटा कितना है हमारे पास 180, अगर इसको कैंसिल किया जाएगा तो एन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 2, ठीक है। ये हो जाएगी हमारे पास टू फोल्ड सिमेट्री। इसका एग्जांपल आप इस टाइप से ले सकते हो। हमने एक पॉइंट यहाँ पे मान लिया, दूसरा पॉइंट यहाँ पे मान लिया। अगर मैं इसको 180 डिग्री के एंगल से रोटेट करवा दूँ तो ये बी पॉइंट यहाँ पे चला जाएगा, ए पॉइंट यहाँ पे चला जाएगा। अगर मैं यहाँ से ए पी हटा दूँ तो यहाँ पे ये बताना मुश्किल है कि ए पॉइंट कहाँ था और बी पॉइंट कहाँ पे है, मतलब इसकी जो अपीयरेंस है वो बिल्कुल पहले जैसी हो जाएगी। उसके बाद थ्री फोल्ड सिमेट्री की अगर बात करूँ तो यहाँ पे हम जो ऑब्जेक्ट है उसको 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाएंगे और जब 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाया जाएगा तो उसकी जो अपीयरेंस है वो बिल्कुल सेम हो जाएगी। तो यहाँ पे, आ, 120 डिग्री से जब हम थ्री सिक्सटी, तो थ्री सिक्सटी को कैंसिल करेंगे 3 आ जाएगा, तो एन की वैल्यू कितना हो जाएगी 3, और इसको हम बोलेंगे three fold rotation axis. Same as it is जो फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस है उसमें भी होगा, हम 90 डिग्री के एंगल से किसी ऑब्जेक्ट को रोटेट करवाएंगे और उसकी जो अपीयरेंस है वो बिल्कुल पहले जैसी होगी, ठीक है। सेम और सिमिलर सिक्स फोल्ड रोटेशन एक्सिस के ऊपर होगा। यहाँ पे हम उस ऑब्जेक्ट को 60 डिग्री के एंगल से रोटेट करवाएंगे और उसकी जो अपीयरेंस होगी 60 डिग्री के एंगल रोटेट करवाने के बाद वो पहले जैसी होगी, उसको हम बोलेंगे सिक्स फोल्ड रोटेशन एक्सिस। और एक चीज़ और यहाँ पे एक पॉइंट और होता रहता है, आ, crystal के अंदर 5 फोल्ड, 7 फोल्ड और 8 फोल्ड सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं कर सकती या फिर नहीं होती। ये हम आने वाले टाइम में इसके ऊपर एक वीडियो बना देंगे कि 5 फोल्ड और 7 फोल्ड और 8 फोल्ड सिमेट्री एग्जिस्ट क्यों नहीं होती, पर इसका जो रीजन है वो हम यहाँ पे जरूर बताएंगे कि इसका रीजन क्या होता है जिसके कारण किसी भी crystal के अंदर 5 फोल्ड, 7 फोल्ड और 8 फोल्ड सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती। तो नेक्स्ट पॉइंट में हमने यही बता रखा है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये 5 fold, 7 fold and 8 fold symmetry are not possible in crystal. इसके पीछे रीजन क्या है, जो crystal की एक्सटर्नल सिमेट्री होती है वो हमें कहाँ से मिलती है, जो crystal के इंटरनल पार्टिकल होते हैं उन पार्टिकल की अरेंजमेंट के ऊपर मिलती है। तो the reason is that the external shape of crystal is based on the symmetrical arrangement of atom. Atom की अरेंजमेंट कैसी है उस अरेंजमेंट के ऊपर ही हमें crystal की एक्सटर्नल सिमेट्री मिलती है। Note that if we try to combine object with 5 and 8 fold, 8 fold appearance symmetry, that we cannot be combine them in such a way that they are compare, uh, एक सेकेंड, एक second, they completely filling space means, इसमें यहाँ पे ये बता रखा, अगर मान लिया हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज कर लेते हैं जिसकी फाइव फोल्ड सिमेट्री है, सपोज कर लिया फाइव फोल्ड सिमेट्री का मतलब वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो ऐसे फाइव फोल्ड के अगर मैं बहुत सारे लेके चलूँ, बहुत सारे एटम crystal ऐसे लेके चलूँ या एटम ऐसे लेके जिस लेके चलूँ जिसकी फाइव फोल्ड की सिमेट्री है, अगर फिर मैं उसको कंबाइन करने लग जाऊँ, फाइव फोल्ड को, बहुत सारे फाइव फोल्ड को अगर मैं कंबाइन करूँ तो इसके बीच में बहुत सारा स्पेस रह जाएगा। एक फाइव फोल्ड का मैं यहाँ पे लगा दूँ, एक फाइव फोल्ड का यहाँ पे लगा दूँ, इनके बीच में स्पेस बहुत सारा बचेगा, ठीक है। सेम एज it is अगर मैं एट फोल्ड का लेके चलूँ, one two three four five six और सेवन एट, ठीक है, इस टाइप से एट फोल्ड के ऐसे लेके चलूँ और बहुत सारे एट फोल्ड के crystal को अगर मैं मिला दूँ तो उनके बीच में जो स्पेस है वो कंप्लीटली फुलफिल नहीं होगा, इसलिए फाइव फोल्ड और सेवन फोल्ड सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती और साथ में एट फोल्ड भी एग्जिस्ट नहीं करेगी। इसके पीछे रीजन यही होता है, अगर फाइव फोल्ड, सेवन फोल्ड और एट फोल्ड को अगर मिला भी दें तो उनके बीच में जो स्पेस है वो कंप्लीटली फुलफिल नहीं होगा, that's why ये सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती। मैथमेटिकली हम इसको अगले लेक्चर में एक्सप्लेन करके बता देंगे। उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट जो सिमेट्री है वो हमारे पास मिरर सिमेट्री है और मिरर सिमेट्री को हम प्लेन ऑफ सिमेट्री के नाम से भी जानते हैं। मिरर का जैसे नाम से ही पता लग रहा है, मिरर सिमेट्री मतलब हमारे पास कोई एक crystal होगा, उस crystal को हम कट करेंगे, इस टाइप से कट करेंगे, मतलब ये मान लिया हमारे पास एक crystal है, ठीक है, ये वाला, इस crystal को हमने कट कर दिया किसी भी एक्सिस से, तो कट करने के बाद इसके दो पार्ट बनेंगे, फर्स्ट पार्ट ये है, सेकंड पार्ट ये है। तो जो फर्स्ट पार्ट वो मिरर इमेज होगा डिटो सेकंड के, और सेकंड मिरर इमेज होगा, ठीक है, फर्स्ट पार्ट की, इसको हम बोलते हैं मिरर, मिरर सिमेट्री या फिर प्लेन ऑफ सिमेट्री। हम एक ऐसा प्लेन लेके चलेंगे इस crystal के अंदर कि वो इसको दो पार्टों के अंदर डिवाइड कर देगा। जैसे ही दो पार्ट के अंदर डिवाइड करेगा तो जैसा फर्स्ट पार्ट है सेम डिटो सेकंड पार्ट भी वैसा ही होगा। इसको हम बोलते हैं प्लेन ऑफ सिमेट्री या फिर रिफ्लेक्शन सिमेट्री। तो इसकी एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या होती है? Mirror symmetry operation is an imaginary operation that can be perform to reproduce an object. तो ये एक टाइप का इमेजिनरी ऑपरेशन है। जैसे हमने इसकी डेफिनेशन में पढ़ा था, सिमेट्री ऑपरेशन की डेफिनेशन क्या बताई थी? सिमेट्री ऑपरेशन एक ऐसा ऑपरेशन है जिसको हम फिजिकली भी परफॉर्म कर सकते हैं और इमेजिनेटिवली परफॉर्म कर सकते हैं। जो मिरर सिमेट्री है वो इमेजिनेटिवली, हाँ, इमेजिन वाला ऑपरेशन है और ये टू डायमेंशन ऑपरेशन है, ठीक है। अब यहाँ पे होगा क्या, हम यहाँ पे एक ऐसा प्लेन लेके चलेंगे किसी crystal के अंदर कि आ, जो उस crystal को दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर देगा और जो दोनों पार्ट हो गए वो एक दूसरे की मिरर इमेज होंगे। तो the operation is done by imaging that you can cut the object in half, या फिर उस ऑब्जेक्ट के अंदर हम एक ऐसा प्लेन लेके चलेंगे या उसको कट भी कर सकते हैं जो उसको इक्वल टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर देगा। जो फर्स्ट पार्ट हो वो सेकंड पार्ट की मिरर इमेज होगा। इसके एग्जाम्पल हमने यहाँ पे ये ले रखे हैं, ये भी एग्जाम्पल हो सकता है इसका, ये एग्जाम्पल भी हो सकता है और ये एग्जाम्पल भी हो सकता है। तो ये थी हमारे पास मिरर सिमेट्री। inversion symmetry के ऊपर बाद में चलेंगे, उससे पहले जो मिरर सिमेट्री है या रिफ्लेक्शन सिमेट्री है उसके अंदर कुछ पॉइंट रहते हैं, उनके ऊपर भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। जो हम एक क्यूब लेके चले और उस क्यूब के अंदर रिफ्लेक्शन सिमेट्री किस किस टाइप से हो सकती है, इसके ऊपर भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। अगर ये क्वेश्चन 16 मार्क्स में आएगा तो आपको ये ऐड करना पड़ेगा इसके अंदर। जैसे कि हमने मान लिया कि हमारे पास ये एक क्यूब है, इस क्यूब को हमें इस टाइप से कट करना है कि ये, ये वाला जो क्यूब है वो इक्वल टू साइड हो, जिसकी वन पार्ट सेकंड पार्ट की मिरर इमेज हो। तो स्टा-, स्टार्टिंग में हमने इसको ऐसे कट किया तो ये जो क्यूब है वो मिरर इमेज होगा। सेकंड में ये फर्स्ट है, ये सेकंड, थर्ड, तो यहाँ पे हमने इसको इस टाइप से कट किया तो ऊपर वाला जो पार्ट है एक नीचे वाला जो पार्ट है ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज होंगी। थर्ड हमने इसको इस टाइप से कट किया, ठीक है, और ये तीनों एक दूसरे, आ, दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज होंगी। ये तो हमने प्लेन के हिसाब से कट किया है इसको। अगर हम इनको डायगोनली कट करें, डायगोनली कट करने का मतलब डायगोनली, हाँ, प्लेन के हिसाब से हम प्लेन ऑफ सिमेट्री तीन टाइप से कट कर सकते थे। अगर हम डायगोनली इसको कट करें तो डायगोनली हम इसको छः टाइप से कट कर सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। एक बार हमने इसको बीच में से स्लाइस करके, हाँ, जैसे हमारे पास एक क्यूब है, यहाँ पे आप इमेजिन कर लिया क्यूब है, और उसको इस टाइप से इस डायगोनली, डायगोनली हम उसको कट करेंगे, एक बार इस डायगोनल से, एक बार इस डायगोनल से, इस डायगोनल से, एक बार इस डायगोनल से, इस टाइप से अलग अलग डायगोनल से हम उसको कट करके बता सकते हैं। तो ये six diagonally plane passing through opposite face, ठीक है। ये अगर 16 मार्क्स में आता है तो ये डायग्राम आपको उसके अंदर ऐड करने पड़ेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें एक क्यूब बनाना है। पहले हम क्यूब को प्लेन के हिसाब से कट करेंगे, प्लेन के हिसाब से कट करेंगे तो तीन टाइप से कट कर सकते हैं, थ्री टाइप से, फर्स्ट टाइप ये, सेकंड टाइप ये, थर्ड टाइप ये। अगर हम डायगोनली कट करते हैं तो हम सिक्स टाइप से उसको कट कर सकते हैं। सिक्स टाइप हमने यहाँ पे ये बना के दिखा रखी है, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं inversion symmetry पे। जो inversion symmetry है इसको हम थ्री डायमेंशन लेटिस के ऊपर ही अप्लाई कर सकते हैं। तो inversion symmetry is a point group operation which is applicable to three dimension lattice. ये एक टाइप का पॉइंट ग्रुप ऑपरेशन है, पॉइंट लेटिस पॉइंट के ऊपर हम इसको अप्लाई करेंगे और कौन सा लेटिस पॉइंट, जो थ्री डायमेंशन लेटिस पॉइंट होगा उसके ऊपर ही ये अप्लाई किया जाएगा। तो एक, एक crystal is said to be, uh, said to be possess, uh, inversion symmetry. Every lattice point, uh, every lattice point at the position R there exist a lattice point at position R. अब इस चीज़ को थोड़ा सा समझ लेते हैं। समझते कैसे हैं, हमने मान लिया कि हमारे पास एक क्यूब है, ये हमने एक क्यूब बना लिया यहाँ पे। इस क्यूब के अंदर हम एक ऐसा पॉइंट लेके चलेंगे, इस क्यूब के अंदर हम एक ऐसा यूनिक पॉइंट लेके चलेंगे जिससे जितने भी सिमेट्री एलिमेंट है वो सब आके इसके ऊपर मिलेंगे। हमने मान लिया ये इसका एक यूनिक पॉइंट है। अब मैं इस यूनिक पॉइंट से अगर मैं इस इससे ठीक ऊपर एक मीटर, आ, एक मीटर अगर मैं ऊपर जाऊं तो ठीक उतना ही कितना मिलेगा, नीचे एक मीटर मिलेगा। समझने के लिए, अच्छे से समझने के लिए हमने मान लिया हमारे पास एक सर्कल है, ये सर्कल का सेंटर, ठीक है। सेंटर से अगर मैं एक मीटर ऊपर जा रहा हूँ तो ठीक एक मीटर डिस्टेंस इसके नीचे मिलेगी। तो ये एक मीटर यहाँ से लेके यहाँ तक हमने मान लिया आर है, तो ठीक इससे नीचे आऊँगा तो ये क्या होगी, ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगी, इसको हम क्या लेके माइनस are लेके चलेंगे। इस टाइप से हम यहाँ पे बताएंगे। अब इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे, जितने भी सिमेट्री एलिमेंट थे वो सब के सब एक यूनिक पॉइंट के ऊपर आके मिलेंगे, ठीक है। हाँ, ये एक यूनिक पॉइंट है, यहाँ पे एक सर्कल के आ, जो crystal है वो हमने सर्कल के टाइप का मान लिया। अब सर्कल या फिर स्फीयर के टाइप का मान लिया, थ्री डायमेंशन पे अप्लाई कर सकते हैं तो हमने स्फीयर के टाइप का माना, सर्कल टू डायमेंशन होता है। तो जितना मैं ऊपर जाऊंगा, ऊपर मान लिया मैं एक सेंटीमीटर गया तो ठीक इसके नीचे भी ये जो आउटर कोर होगी वो एक सेंटीमीटर ही होगी। तो इसको हम बोलते हैं symmetry operation. Every lattice point and position R there exist a lattice point. जो पोजि-, हाँ, ये जो लेटिस पॉइंट है यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो आर है, तो ठीक इसके अपोजिट जो डिस्टेंस होगी वो आर ही होगी, पर उसका जो मैग्नीट्यूड है वो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रही है। ठीक है, इसको हम बोलते हैं inversion symmetry. उसके बाद हमारे पास एक सिमेट्री और रहती है जिसको हम बोलते हैं rotoinversion symmetry. ये जो सिमेट्री है वो कॉम्बिनेशन है दो सिमेट्री का, मतलब कुछ crystal ऐसे होते हैं जिसमें, आ, दो या दो से ज़्यादा सिमेट्री भी काफ़ी टाइम मिल जाती है। मतलब, आ, यहाँ पे दो सिमेट्री का कॉम्बिनेशन होगा, मतलब एक सिम-, आ, एक crystal ऐसा है जिसमें inversion symmetry भी होगी और rotational symmetry भी होगी। जैसे यहाँ पे रोटो, जो रोटो वर्ड आया है वो rotational symmetry से आया है, और इन्वर्जन जो वर्ड आया है वो inversion symmetry से आया है। तो ये कॉम्बिनेशन है rotational symmetry का और inversion symmetry का। ठीक है, और ये भी हमारे पास वन फोल्ट होती है, टू फोल्ट होती है, थ्री फोल्ट इस टाइप से होगी। तो ये था हमारे पास सिमेट्री एलिमेंट। I hope आपको ये समझ में आया हो। अगर समझ में आया है तो या फिर हम सिमेट्री ऑपरेशन भी बोल सकते हैं, या फिर law crystal symmetry भी बोल सकते हैं। और ये topic exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक की हेल्प से ही हम आने वाले टॉपिक करेंगे, लाइक पॉइंट ग्रुप है और जो स्पेस ग्रुप है वो इस टॉपिक के बिना नहीं होगा। तो thank you, मिलते हैं किसी और वीडियो में।